Welcome back to Chattha Meetha. तो आज हम बनाने जा रहे हैं masala sandwich, जो कि बहुत ही टेस्टी होगा। तो यहाँ पे हमने पैन चढ़ा दिया है, पैन में हमने डाल दिया है एक चुटकी हींग डाल दिया है और एक टीस्पून ज़ीरा जाएगा। जब ज़ीरा ब्राउन हो जाएगा तो इसमें जाएगा एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, इसमें जाएगा एक टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, जिंजर गार्लिक पेस्ट, इसमें वन फोर्थ टी स्पून धनिया पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून लाल मिर्च और एक टीस्पून के करीब नमक जाएगा। नमक टेस्ट के हिसाब से जाएगा। तो यहाँ पे हमने लिया है दो सौ ग्राम आलू ले लिया है, बॉईल किया हुआ, बारीक कटा हुआ आलू बॉईल है। अब इस मसाला में हम डाल देंगे। मसाला हमारा भुन गया है। आलू फ्राई हो जाएगा तो इसमें बारीक कटा हुआ प्याज, हरी धनिया, थोड़ा सा पुदीना और हरी मिर्च वगैरह डाल के चाट मसाला जाएगा और ज़ीरा और काली मिर्च का पाउडर, भुना हुआ ज़ीरा का, इसको मिला के अच्छे से हम इसका टिक्का बना देंगे। जो ये थोड़ा हम इसको सेक लेंगे और इसमें सैंडविच में इसको फिल करेंगे। इसमें तिल, हमने थोड़ा तिल लगा लिया है, तिल से अच्छा टेस्ट आता है, क्रंची थोड़ा हो जाता है। अब इसको फ्राइंग पैन में डाल के, ऑयल की ज़रूरत नहीं है, बस इसको हम ये करेंगे। आलू में हमारे ऑयल वगैरह है ही डाला हुआ मसाला, मसाला ये है सैंडविच है। तो ये देखिए अब ये हमारा टिक्का जो है तैयार हो गया है। इसको थोड़ा दबा दबा के थोड़ा हम इसको फैला भी देंगे। ये हमारा टिक्का तैयार है। अब यहाँ पे हमने ब्रेड ले लिया है। ब्रेड में मैंने लिक्विड चीज़ है उसे लगा दिया और एक टिक्का, हरी चटनी, टमाटो सॉस और इसके बाद टमाटर, खीरा, ये अपने पसंद से जो भी आपको पसंद है अवेलेबल जो भी है डालिए। अभी लॉकडाउन में इतनी सब्ज़ी मिल गई, इतनी बहुत है। और इस इधर भी थोड़ा हमने डाल दिया है ये लिक्विड चीज़ और इसमें लगा दिया। हमारे पास लिक्विड चीज़ था तो लिक्विड चीज़, अगर चीज़ का स्लाइस है तो स्लाइस स्लाइस वाला भी यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा टेस्ट हो इस, इसका होगा। और ये masala sandwich है, ज़रूर बनाइए, बहुत ही टेस्टी होता है और बहुत ही मज़े का बनेगा। और इसको सैंडविच मेकर में हम बनाएंगे। इस तरह से करके हमने सारा सैंडविच रेडी कर लिया है। ये हमारा सैंडविच रेडी हो गया। अब इसको हम सैंडविच मेकर में डाल के सेक लेंगे। तो यहाँ पे हमने सैंडविच मेकर ले लिया है। हमारा ये है मर्फी का है। अब इसको ऑन करने पे देखिए ये रेड लाइट जल जाएगा। अभी ये लाइट नहीं जला हुआ, देखिए रेड लाइट जलेगा, ये लाइट जल गया। अब जब ये ऑफ होगा, ग्रीन ग्रीन जल जाएगा, तब ये रेडी है डालने के लिए सैंडविच। देखिए ग्रीन लाइट जल गया है, अभी रेडी है। इसको खोल के हम थोड़ा इसमें ऑयल ग्रीस कर देंगे ताकि चिपके नहीं।
अब इसमें एक एक करके सैंडविच, दो सैंडविच जाएगा और इसका चार स्लाइस हो जाएगा। अपने आप ही कट जाता है। ऊपर से थोड़ा आय लगा दीजिए या बटर है तो बटर मेल्ट किया बटर लगा दीजिए। अब ये देखिए, अब ये जब बंद करेंगे तो ये ग्रीन लाइट नहीं जल रहा, अभी रेड लाइट जल गया। अब देखिए फिर अभी हमारा रेडी हो गया है, सैंडविच रेडी है। इसको बचा के आराम से निकाल लीजिए। हमेशा इसमें वुडन स्पून ही या नहीं तो प्लास्टिक का स्पून यूज़ कीजिए, मेटल वाला यूज़ नहीं कीजिएगा, नहीं तो जल्दी ख़राब हो जाएगा ये। ये हमारा सैंडविच बहुत ही आसानी से बन जाएगा और बहुत ही मज़े का होता है। तो ये देखिए सैंडविच हमारा रेडी है। अब इसको मेयोनीज़ के साथ, टमाटो सॉस के साथ आप खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है ये masala sandwich. तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।